तो गाईस कैसे आप लोग आज की वीडियो में मैं बताऊंगा color grading के बारे में आप color कैसे कर सकते हो कोई भी पाइबट है आपके पास या फिर कोई भी row है अगर आप बनाते हो अपने presentation के लिए या फिर कहीं आप report कर दो तो वहाँ पर क्या होता है color का demand होता है आप अच्छे खासे color करके भेज़तो हो यहाँ पर इसका total subtotal आप दिखा सकते हो तो यह चीज आपके लिए बहुत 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 है नहीं हो सकता है क्या गरोग अगर आप इसको पूरा color करना चाहते हो तो अब पूरे को select करोगे अब तरीके से आप यहाँ पर color grading कर सकते हो control change करोगे तो आपका same format में फिर पहले जैसा आजाएगा अब मैं चाहता हूँ इसका italic change करना यहाँ पर इसका थोड़ी अच्छा नहीं लगा तो मैं क्या करूँआ यहाँ पर home page पर जाके यहाँ पर click करूआ और जो भी tagli में लेना चाहता हूँ जो भी formant में लेना चाहता हूँ उस format में क्या करूँआ इस पर click है तो देखो इसका formatting कैसे हो गया कभी भी आप use करना उसके बाद क्या करना चाहते हूँ आप चाहते हूँ कि इस की चीज में सबसे नीचे, इसके shortcut key में आपको बताता हूँ कि आप कैसे shortcut key के थुरू आप color कर सकते हूँ इसको पूरे को करना है तो control shift दबा कि और arrow की right वाले दबाना Alt H, आपने दबाया, फिर H करके और down करके कोई भी color आप ले सकते हूँ Alt H, इसके डाउन करके आप कोई भी color ले सकते हूँ दूसरा चीज, आप चाहते हो इसके बीच में कोई दूसरा italic लिखना, कोई दूसरा word मनलब कोई दूसरे color से topic लिखना आपके लिखना है, जैसे जो heading है वो लिखना Alt H, आपने किया, उसके बाद क्या दबाया होगी, एपसी आप दबाया होगी Alt H, एपसी आप दबाया कि उसके बाद कोई भी color यहाँ पर ले सकते हो तो यह आपके लिए बहतर हो सकता है यह दो चीज मैंने आपको shortcut की कि थूँ बताया, आप कैसे color कर सकते हो अगली वीडियो में इससे भी बहतर में आपको बता हूँ, इससे भी क्योंकि अभी starting ना आपको कर बता रहा हूँ तो चैनल पर नए हो तो प्ली चैनल पर सब्सक्राइब कर लेना, लाइक कर लेना ताकि यह आपके लिए वीडियो बहुत ही helpful होगा आप जलो मिलते हैं नेक्स वीडियो में जब तक लिए बाई-बाई, टेक केर, थैंकियो सो मच